विश्वास जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, thank
मैं सोशल मीडिया देख रही थी आपका, इंस्टा खंगाला, Twitter खंगाला, Facebook खंगाला, उसमें आ, आपकी सारी कैंपेनिंग के जहां जहां आप जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, वो सब था, बहुत पॉलिटिकल कंटेंट था। लेकिन दो कंटेंट पर जो मेरी नजर पड़ी वो आ, आपने अपने बच्चों को लेकर एक दो पोस्ट की है उसमें आ, क्या उनका भी भविष्य आप Politics में देखते हैं?
you. देखिए, it's too early to say anything, अभी तो हम कुछ कह नहीं सकते। uh, मेरे मैं पिताजी ने मुझे सिखाया है कि राजनीति कोई प्रोफेशन नहीं है, राजनीति का एक मिशन है। और यदि हम राजनीति की ऐसी प्लानिंग करें कि किसको लॉन्च करना किसको नहीं लॉन्च करना, तो ये मुझे लगता है कि उसकी आचार संहिता के खिलाफ होगा। किसको क्या करना है ये भगवान का निर्णय है, और यदि वो राजनीति करते हैं तो राजनीति नहीं करना, समाज की सेवा करना है, तो ये तो उनके ऊपर डिपेंड करता है। मेरी परिवार राजनीतिक परिवार है, ये मेरा सौभाग्य कि मैं कैलाश सारंग साहब का बेटा हूं, जिन्होंने ता जिंदगी समाज की सेवा की। मेरे पिताजी कहते थे कि आप Politics में बाय चॉइस हो, बाय डिफॉल्ट नहीं हो। तो ये तो देखते हैं भविष्य के गर्भ में, अभी कुछ भी कहना बहुत जल्दबाजी होगा।
चलिए, आज आई है कांग्रेस की पहली सूची और उस सूची में जितने नाम हैं उसे लेकर कोई रिएक्शन देना चाहेंगे आप?
नहीं, बोली लगी है कांग्रेस की। देखिए, कांग्रेस की लिस्ट तो बोली से आती है, नीलामी होती है, तो जिसकी नीलामी जैसी फिट हो गई, जिस सीट पे नीलामी नहीं आ पाई, एक कट ऑफ था, वो नीलामी नहीं आई तो रुक गई। इसलिए नीलामी वाली लिस्ट है, साफ होगी कांग्रेस मध्य प्रदेश में, भाजपा की सरकार बनेगी, प्रचंड बहुमत से बनेगी।
जब आपको इस बात का भरोसा है कि साफ होगी इस बार कांग्रेस मध्य प्रदेश से, तो फिर क्यों केंद्र सरकार के और केंद्र से तमाम सांसद और मंत्रियों को लाया जा रहा है मध्य प्रदेश में?
उसमें गलत क्या है? देखिए, भारतीय जनता पार्टी की खूबी यही है, हमारा <clears throat> केंद्र का नेता हो या बूथ पर, बूथ स्तर पर काम करने वाला हमारा वर्कर हो, सब कार्यकर्ता है। और पार्टी का जो निर्णय होता है, हाईकमान का जो निर्णय होता है, उसको शिरोधार्य हम करते हैं। जिसको दरी बिछाने का काम है वो दरी बिछाएगा, जिसको मंच लगाने का काम मिला है वो मंच लगाएगा, और जिसको मंच पर खड़े होकर भाषण देने का काम मिला है वो वो करेगा। यही तो काडर है, यही तो काडर बेस्ड पार्टी है। इसके तो और खूबी की तारीफ होनी चाहिए।
और सत्ता संभालने का काम मिला तो?
जिसको जो मिलेगा, मैंने कहा सत्ता नहीं संभालना। देखिए, यही अंतर है, कांग्रेस सत्ता के लिए काम करती है, हम जनता की सेवा के लिए काम करते हैं। यदि हमें जनता अपने कार्यक्रम, अपने अपनी रीति नीति से जनता की सेवा करनी है तो हमारे लिए टूल है सरकार। सरकार हमारे लिए अल्टीमेट नहीं है, हमारे लिए सरकार के लिए हम राजनीति कर रहे हैं। और ये ये मैं केवल आपके चैनल पे बोल रहा हूं ऐसा नहीं, हमारा लक्ष्य भी यह है, हमें जनता की सेवा करनी है, हमें पुनर्निर्माण करना है इस देश का, और उसके लिए सरकार की जरूरत है।
कांग्रेस को लगता है इस बार बड़ा मुद्दा उन्होंने कास्ट सेंसस का भी उछाला है। राहुल गांधी कई दफे बातचीत कर चुके हैं कास्ट सेंसस की, मध्य प्रदेश में भी, क्या काम आएगा?
देखिए, मैं, मुझे लगता है कि चुनाव के वक्त धर्म को धर्म से लड़ाना, जाति को जाति से लड़ाना, वैमनस्य पैदा करना, कंफ्यूजन पैदा करना, डर्टी पॉलिटिक्स फैलाना, ये कांग्रेस की फितरत है। और ये फितरत वो करता है जिसकी ज़मीन नहीं होती, जिसकी जनता का साथ नहीं होता, वो फितरत करता है। पर जनता है ये सब जानती है, इसलिए ऐसी फितरतों से कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
ठीक है, और थोड़ा सा नॉन पॉलिटिकल हो जाते हैं हम, थोड़ा हल्के फुल्के सवालों पर भी मैं आऊंगी। चुनावी माहौल है और भागदौड़ तो जो बाकी दिनों से कहीं ज्यादा करनी ही पड़ती है, तो इस दौरान आप खुद को फिट कैसे रखते हैं, क्योंकि आप दिख भी बिल्कुल फिट रहे हैं।
देखिए, मैं बहुत स्ट्रिक्टली अपना डाइट फॉलो करता हूँ और कोशिश करता हूँ कि अब ऐसा कुछ ना खाऊं जिससे मोटा हो जाऊं। <laughs> बाकी कुछ थोड़ा बहुत करते हैं अपने शरीर को ठीक रखने के लिए।
अच्छा सर, क्योंकि अब इस वक्त बाकी वक्त से कहीं ज्यादा वार प्रतिवार चलता है, राजनीति की जो परिपाटी कुछ ऐसी ही है। आ, कभी कुछ ऐसा होता है जो दिमाग पर कोई बयान ज्यादा असर कर पाए, कर जाए, कोई खबर ऐसी ज्यादा असर कर जाए, अगर ऐसा कभी होता है तो इससे निकलने के लिए कुछ मेडिटेशन, म्यूजिक, अपना कोई शौक फॉलो करते हैं आप?
नहीं, देखिए, आपने बहुत अच्छी बात बोली कि यदि कोई बहुत भावुक हो, मैं बहुत अपने आप को मानता हूँ कि मैं बहुत ज़रूरत से ज़्यादा इमोशनल हूँ, तो कोई अनर्गल बात आती है तो वो दिल पर ज़रूर छू जाती है। पर मेरे मदर और फादर मेरे साथ हैं, वो अभी इस जहाँ में नहीं है, परंतु वो दोनों मेरे साथ हैं। तो जब मैं बहुत तनाव में होता हूँ तो मैं अपने मम्मी पापा की फ़ोटो के सामने रो लेता हूँ और उससे मेरा तनाव ख़त्म होता है।
आप फुल टाइम पॉलिटिशियन तो हैं, वो ठीक है, लेकिन आ, जब भी कभी फुर्सत मिलती है पॉलिटिक्स से, काम से और इन सब चीजों से, तब आप क्या करना पसंद करते हैं राजनीति से दिगर?
देखिए, मैं मैंने जैसा कहा ना, मेरे फादर ने मुझे बोला है कि राजनीति मिशन है। अब मैं बहुत बाय चॉइस राजनीति में, तो राजनीति से मैं कभी ऊबता नहीं हूँ।
लेकिन बूस्ट करने के लिए, एनर्जी बूस्ट करने के लिए तो कुछ तो काम आता होगा।
नहीं, मैं, मैं, देखिए, मैं परिवार से भी मिलता हूँ और जनता से भी मिलता हूँ। मुझे अच्छा लगता है ये कि किसी गरीब की मदद कर दूँ, मैं लोगों से मिलता हूँ। मुझे कभी कभी ये दिक्कत नहीं आती कि रात में तीन बजे चार बजे कोई फ़ोन करे और मैं इरिटेट हूँ। मुझे अच्छा लगता है, मुझे अच्छा लगता है किसी की सेवा करना। मैं रोज़ रात में सोता हूँ तो आ, कुछ जो दिन भर में अच्छा किया उसको सोच कर सोता हूँ और अगले दिन अच्छा कर पाऊँ ये सोच कर सोता हूँ। मेरे पापा ने आ, मुझे एक शेर याद करा है कि कुछ इस तरह से काफिले के साथ चल नज़ीर, जब तू ना चल सके तो तेरी दास्तां चले। हम रहे ना रहे, लोग हमें जब भी याद रखेंगे जब हम उनके लिए कुछ करेंगे। और ये मैं फिर कह रहा हूँ, ये मैं कोई आदर्श की या दर्शन की बात नहीं कर रहा। मुझे अच्छा लगता है जनता से मिलना, मुझे अच्छा लगता है लोगों की मदद करना, मुझे अच्छा लगता है अपने परिवार के साथ रहना। बाकी कोई बहुत शौक मेरे ऐसा कुछ है नहीं।
हमसे बातचीत करने के लिए, यहाँ आने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, नमस्कार, thank you Rachna.